कैसे हैं आप सभी लोग? नमस्कार मित्रों, मैं शिवम धाकड़ स्वागत करता हूं आपके अपने प्यारे से चैनल champion academy maths पर। जैसा कि आप सभी को पता है, पिछले वीडियोस में हमने हर एक वीडियो में हर एक एक्सरसाइज को कंप्लीट किया है और इसी क्रम में आज आपके सामने लेकर आए हुए हम exercise four point two. Video start करने से पहले केवल एक बात कि अगर आपने पिछली वीडियो इस चैनल की नहीं देखी है तो आप पहले उन्हें देखकर आइए, नहीं तो आपको इसे समझ में आने करने में परेशानी आ सकती है। क्या आ सकती है मेरे भाई? परेशानी आ सकती है। देख लीजिए क्या है, क्योंकि इंट्रोडक्शन में बहुत सारी बातें होती हैं जो मैंने आपको बता दी हैं, जो कि बिना समझे आप ये क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे। हमारे सामने भाई एक स्पाइनिंग व्हील है। क्या है? स्पाइनिंग व्हील है। ये स्पाइनिंग व्हील को हम जब घुमाएंगे तो ये जो एरो दिख रहा है आपको, ये जो एरो दिख रहा है ये बी पर रुक सकता है, ए पर रुक सकता है, या इस ए पर रुक सकता है, डी पर रुक सकता है, या सी पर रुक सकता है। हमसे ये पूछा है इन्होंने कि टोटल आउटकम्स, आउटकम्स की लिस्ट बनाना है। क्या बताना है? आउटकम्स की लिस्ट बताना है, आउटकम्स की लिस्ट बताना है। तो हम क्या बोलेंगे? List of list of outcomes, list of outcomes. Outcomes की लिस्ट भाई क्या होगी? या तो ए पर रुकेगा, या बी पर रुकेगा, या सी पर रुकेगा, या डी पर रुकेगा। यही तो है, या तो ए या बी या सी या डी। भाई आउटकम्स का मतलब है कि क्या क्या हो सकता है। आउटकम्स का मतलब क्या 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 है कि क्या क्या हो सकता है। तो सर ए हो सकता है, बी हो सकता है, सी हो सकता है, डी हो सकता है, और कुछ हो सकता है नहीं। इसमें बताइए भाई क्या बोला है उन्होंने कि टॉसिंग टू कॉइन्स, हमें दो सिक्कों को उछालना है, दो कॉइन को क्या करना है? टॉस करना है। तो क्या हो सकता है भाई? ऐसा हो सकता है ना, लिस्ट ऑफ आउटकम्स पहले तो देख लेते हैं कि list of outcomes, list of outcomes क्या क्या हो सकता है। लिस्ट ऑफ आउटकम्स में भाई हम क्या लिखेंगे? हो सकता है भाई दोनों बार हेड आ जाए, ये तो हो ही सकता है ना कि दोनों बार हेड आ जाए। सर हो तो ये भी सकता है कि दोनों बार टेल आ जाए, दोनों बार टेल आ जाए। हो सकता है भाई पहले हेड आ जाए बाद में टेल आ जाए, या फिर ये हो सकता है कि पहले टेल आ जाए बाद में हेड आ जाए। टोटल चार आउटकम्स बनेंगे। आपने दो सिक्कों को उछाला, दो कॉइन को टॉस किया कि हो सकता है दोनों बार हेड आ जाए, दोनों बार टेल आ जाए, या पहले हेड आ जाए बाद में टेल आ जाए, या पहली बार में टेल आ जाए बाद में हेड आ जाए। ये हमारी लिस्ट बन गई। बहुत आसान सा है, आसान सा है भाई। क्या है मेरे भाई? आसान सा है। आगे बढ़ जाएं, आगे देखिए क्या है कि when a die, ये क्वेश्चन चेंज हो गया। When a die thrown, die मतलब डाइस, डाइस है ना भाई, ये डाइस होता है। डाइस आपने देखा ही होगा ना, डाइस, डाइस देखा होगा, कुछ ऐसा डाइस होता है जिससे आप लूडो खेलते हो, आ, लूडो वगैरह खेलते हो, जिसमें नंबरिंग होती है, डाइस होता है। इसमें वन होता है, टू होता है, थ्री होता है, फोर होता है, फाइव होता है, सिक्स भी होता है। क्या होता है मेरे भाई? सिक्स भी होता है। बोलो हाँ या ना? अरे हाँ या ना?
ठीक है, आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं, ठीक है। आगे देखिए क्या लिखा है, हमें क्या बताना है इसमें, list outcomes of an event of getting. हमें आउटकम्स की लिस्ट बनाना है। भाई हमने प्रोबेबिलिटी देखा था ना, अभी प्रोबेबिलिटी वाला कोई क्वेश्चन नहीं हुआ है, प्रोबेबिलिटी वाला कोई क्वेश्चन नहीं हुआ, अभी तो हमें लिस्ट बताना है। तो फर्स्ट का जो ए है ना, फर्स्ट का ए, ए का आंसर लिख रहा हूँ मैं, ए का आंसर लिख रहा हूँ, लिस्ट ऑफ, अच्छा लिस्ट मिस्ट नहीं, मैं सीधे आंसर ही लिख रहा हूँ। जो फर्स्ट का ए है ना भाई, ए ए वाले का आंसर लिख रहा हूँ मैं। तो क्या बोल रहे हैं वो, प्राइम नंबर। क्या बोल रहे हैं कि प्राइम नंबर लिखिए आप। तो प्राइम नंबर कौन कौन से होते हैं भाई, मैं आपको बताऊँ ना, प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं, प्राइम नंबर पहले पता होना चाहिए कि क्या होते हैं प्राइम नंबर। प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं जो केवल, प्राइम नंबर वो होते हैं जो केवल और केवल स्वयं के टेबल में आते हैं और वन के टेबल में, मतलब दो नंबर के टेबल में आने चाहिए। जैसे टू, टू वन के टेबल में भी आता है, टू वन के टेबल में भी। मैं आपके सामने कुछ नंबर्स लिख रहा हूँ, प्राइम बता रहा हूँ क्या होते हैं प्राइम और कंपोजिट। वैसे मैंने ख्याल मेरे ख्याल से मैंने आपको बता दिए होंगे फर्स्ट चैप्टर के इंट्रोडक्शन में। भाई इसमें नंबर कौन कौन से आएंगे, या तो वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, फोर आएगा, फाइव आएगा या सिक्स आएगा। डाइस को थ्रो करने पर तो इन्हीं में से कुछ आएगा, डाइस को थ्रो करने में से तो इन्हीं में से कुछ आएगा। हमें देखना है प्राइम है क्या। प्राइम नंबर की सीधी सी शर्त होती है वो दो नंबरों के टेबल में आता है, एक तो वन और एक वो स्वयं, एक तो वन एक वो स्वयं। जैसे सिक्स है, सिक्स भाई वन के में तो आता है, सिक्स के में भी आता है, साथ में टू के में भी आता है और थ्री के में भी आता है। तो ये चार चार नंबरों के टेबल में आ रहा है, इसका मतलब ये प्राइम नंबर नहीं है। हमने फाइव को देखा, फाइव किस किस नंबर के टेबल में आता है सर, एक तो फाइव फाइव के टेबल में आता है और एक वन के टेबल में आता है, तो ये प्राइम है, ये प्राइम है। प्राइम नंबर की खासियत ये है कि एक तो वन में आना चाहिए, एक वो स्वयं नंबर कौन है उनके उसके में आना चाहिए। जैसे फाइव है तो फाइव के में आना चाहिए, सिक्स है कुल मिलाकर फाइव है तो फाइव फाइव के में आ रहा है और वन के में आ रहा है, तो ये क्या है, प्राइम है। भाई फोर को देखा तो फोर वन के में तो आ ही रहा है, फोर के में भी आ रहा है और साथ में भाई टू के में भी आ रहा है, तो ये दो से ज़्यादा के नंबर के टेबल में आ रहा है, इसका मतलब ये भी हमारा प्राइम नहीं है, ये भी प्राइम नहीं है। थ्री को चेक किया, थ्री को चेक किया तो थ्री वन के टेबल में आ रहा है और थ्री के टेबल में आ रहा है, वन के टेबल में आ रहा है और थ्री के टेबल में आ रहा है, इसका मतलब ये दो दो नंबर के टेबल में आ रहा है, तो ये भी हमारा क्या है, ये भी हमारा मेरे भाई क्या है, प्राइम है, क्या है, प्राइम है। टू को हमने देखा तो ये केवल किसके में आ रहा है, टू के में आ रहा है, किसके में आ रहा है, टू के में आ रहा है और सर वन के में भी आ रहा है, टू के में आ रहा है और वन के में आ रहा है, तो ये भी क्या है, प्राइम है, ये भी क्या है, प्राइम है। भाई वन के बारे में क्या लोचा है, वन के बारे में क्या लोचा है सर, वन केवल वन के में आ रहा है। अब आप इसे खुद मान लो या वन मान लो, या तो खुद मान लो इटसेल्फ मान लो, या फिर भाई अकेला वन मान लो, तो ये केवल एक नंबर के टेबल में आ रहा है, तो ये भी प्राइम नहीं है, ये भी प्राइम नहीं है। तो प्राइम नंबर केवल क्या मिले हैं, two three five, two three five, two three five, two three five. बात समझ में आ गई क्या भाई, टू थ्री फाइव। तो ए वाले का आंसर क्या हो जाएगा, two three five, two three five. B बोल रहा है not a prime number, कि प्राइम नंबर नहीं होना चाहिए, प्राइम नंबर नहीं होना चाहिए। अभी सर हमने लिखा था one two three four five six, सर जे तो प्राइम था तो इसे काट दीजिए क्योंकि अब प्राइम नहीं होना चाहिए। ये भी प्राइम था, माफ़ कीजिएगा भाई, one two three four five six, हमने इन सभी को लिख दिया, सभी को लिख दिया भाई। टू हमारा प्राइम था तो इसे काट देंगे, थ्री प्राइम था तो इसे काट देंगे, फाइव प्राइम था तो काट देंगे, प्राइम नहीं होना चाहिए तो जे भी प्राइम नहीं है, ये भी प्राइम नहीं है, ये भी प्राइम नंबर नहीं है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, फोर हो जाएगा और सिक्स हो जाएगा, वन हो जाएगा, फोर हो जाएगा और सिक्स हो जाएगा। आगे बढ़ जाएं भाई, आगे बढ़ जाएं। बोल रहे हैं a number greater than a number, इसका आंसर क्या करेंगे भाई, इसका आंसर क्या करेंगे, ए वाले का देखिए, ए वाले का a number greater than five, a number greater than five कि पाँच से बड़े नंबर, पाँच से बड़े नंबर। भाई मुझे बताओ छः तक में काउंटिंग लिखना है, छः तक में, अरे डाइस को फेंका है ना, फेंका तो डाइस को है, मुझे पता है पाँच से बड़ा तो सात भी होता है, आठ भी, एट भी होगा, नाइन भी होगा, टेन भी होगा, सारी काउंटिंग फाइव से बड़ी होंगी, फाइव से बड़ी कई सारी काउंटिंग मिलेंगी। लेकिन डाइस में तो सर सिक्स तक ही आएगा, डाइस में तो सिक्स तक ही आएगा, तो बोल रहे हैं ग्रेटर देन फाइव, तो फाइव से बड़ा क्या है, सिक्स है, फाइव से बड़ा क्या है सर, केवल सिक्स है, केवल क्या है, सिक्स है, तो केवल सिक्स अकेला है, फाइव नहीं आएगा क्योंकि फाइव फाइव से बड़ा थोड़ी ना होता है, इक्वल होता है। क्या होता है, इक्वल होता है। A number not greater than five, क्या बोल रहे हैं, not greater than five, पाँच से बड़ा नहीं होना चाहिए, पाँच से बड़ा नहीं होना चाहिए। तो हम भाई चेक कैसे करेंगे, सुनिए, वन पाँच से बड़ा है क्या सर, नहीं है तो लिख दो। टू पाँच से बड़ा है क्या सर, नहीं है तो लिख दो। थ्री पाँच से बड़ा है क्या, नहीं है, लिख दो। मैं जैसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ ना वैसे ही आपको पूछ रहा हूँ, आप बोलेंगे सर इतने ज़रूरत क्या है, आप तो वैसे ही समझो पाँच से बड़े बड़े सारे चार तक हैं, कारण है इसका, गलती कर देते हो आप, गलती कर देते हो। सुनो कैसे, फोर फाइव से बड़ा है क्या, नहीं है तो सर लिख दो। फाइव भी फाइव से बड़ा है क्या, आप इसमें कंफ्यूज होते हो कि फाइव को लिखें या नहीं, आप कंफ्यूज इसमें होते हो फाइव को लिखें या नहीं लिखें। तो हमसे क्या पूछा है, not greater than five, not greater than five मतलब पाँच से बड़ा नहीं होना चाहिए, पाँच से बड़ा नहीं होना चाहिए। तो फाइव फाइव से बड़ा होता है कि सर, बड़ा तो नहीं होता, नहीं होता तो लिख दो, नहीं होता तो लिख दो। उन्होंने ये नहीं बोला कि पाँच से छोटा होना चाहिए, उन्होंने ये नहीं बोला कि पाँच से छोटा होना चाहिए, उन्होंने ये बोला है पाँच से बड़ा नहीं होना चाहिए, और पाँच पाँच से बड़ा थोड़ी ना होता है, इसका मतलब ये फाइव भी इसमें आएगा, ये फाइव भी इसमें आएगा। अगर बोलते कि smaller than five, smaller than five तो फोर तक आता, तो फोर तक आता, क्योंकि पाँच से छोटे छोटे लिखते, लेकिन अभी बोला पाँच से बड़ा नहीं होना चाहिए, इसका मतलब बराबर तो चल जाएगा। जो लिखा है उसकी भावना को समझो भाई, उसकी भावनाओं को समझने की कोशिश करिए क्या है भाई। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या बोला है, probability of the points stopping on D, question number one A. भाई सुनिए इधर, जो क्वेश्चन नंबर वन का ए था ना, उसमें इसी को देखना, ये बुक तो पूरी सेम चल रही है हमारी। क्वेश्चन नंबर वन था ना हमारा, क्वेश्चन नंबर वन का ए, क्वेश्चन नंबर वन का ए, ये जो हमारे लिए व्हील दे रखा है ना भाई, ये वन के ए में दे रखा है, ये वाला जो व्हील दे रखा है ना वो इसमें दे रखा है, और बोला है क्वेश्चन नंबर थर्ड में कि व्हील जो तुम्हें दे रखा है वो वन का ए वाला मानना है, वन का ए वाला मानना है, ऐसा क्वेश्चन में लिखा, मतलब व्हील तो हमारा यही होगा, व्हील तो हमारा भाई यही होगा, व्हील तो हमारा यही होगा।
क्या बोला, probability of the point stopping on D, कि डी पर रुकने की प्रोबेबिलिटी बताओ, डी पर रुकने की प्रोबेबिलिटी बताओ। भाई आपको याद आ रहा हो, आपको याद आ रहा हो कि हमने देखा था प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला, देखा था इंट्रोडक्शन वाली क्लास में, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग। नहीं देखी ये वीडियो तो कोई बात है ही नहीं बेटा, फिर तो कुछ समझ में आएगा ही नहीं ना। Probability of getting, probability of getting D, आप समझ लीजिए क्या डी मतलब हमारे पास जो व्हील था ना भाई, मैं व्हील ऐसे बना देता हूँ, उसमें मुझे याद है कि ए लिखा था दो बार, अब वो कहाँ लिखा था उस बात को छोड़ दीजिए, ए लिखा था दो बार, फिर बी लिखा था, सी लिखा था, डी लिखा था। ये आगे पीछे हो सकता है, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है। और ये बी पर था पॉइंटर, वो कहाँ था उससे क्या फ़र्क पड़ रहा है, हमें तो इसे घुमाना है। बोल रहे हैं कि डी पर रुकने की क्या प्रोबेबिलिटी होगी, डी पर रुकने की क्या प्रोबेबिलिटी होगी। तो हमारा फॉर्मूला क्या होता है भाई, favourable outcome, favourable outcome, favourable outcome, favourable outcome upon total outcome, favourable outcome upon total outcome. ठीक है भाई, favourable outcome upon total outcome. Sir total का मतलब इसमें टोटल सेक्टर कितने हैं, one two three four five, one two three four five. Sir total sector तो फाइव है, टोटल सेक्टर तो फाइव है। डी कितनी जगह दिख रहा है, डी का पता करना है ना भाई, डी का पता करना है। डी सर तो एक ही जगह दिख रहा है, तो वन अपॉन फाइव, यही इसका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वन अपॉन फाइव। यही हमारा क्या है मेरे भाई आंसर है, यही हमारा क्या है आंसर है। आगे बढ़ जाएं भाई, आगे बढ़ जाएं क्या, आगे बढ़ जाएं भाई। देखिए नेक्स्ट क्या है कि probability of getting an ace from a well shuffled deck fifty two cards, fifty two playing cards. भाई वेल सफल्ड, तुम समझो इधर भाई, ताश की पत्ते देखे हैं आपने, बोलेंगे सर क्या सिखा रहे हो आप, ताश के पत्ते देखे हैं भाई आपने, ताश के पत्ते होते हैं, प्लेइंग कार्ड्स होते हैं, वो टोटल होते हैं भाई फिफ्टी टू। कितने होते हैं, फिफ्टी टू, फिफ्टी टू। मैं आपको ताश खेलना नहीं सिखा रहा हूँ, बस मैं आपको इसके बारे में बता रहा हूँ कि क्वेश्चन में आया भाई फिफ्टी टू उसमें कार्ड्स होते हैं। वेल सफल्ड, वेल सफल्ड लिखा है, वेल सफल्ड, वेल सफल्ड का मतलब होता है कि ताश के पत्तों को अच्छी तरीके से फेंट लिया गया हो, अच्छे तरीके से फेंट लिया गया हो, मतलब कि सारे जो कार्ड्स होते हैं उन्हें एक दूसरे से मिला लिया, मतलब सारे के सारे मिल चुके हैं। कैसे हो चुके हैं, मिल चुके हैं। बावन पत्ते होते हैं भाई, फिफ्टी टू उसमें प्लेइंग कार्ड्स होते हैं। और क्या बोल रहे हैं भाई, अब एक बात सुनिएगा, इसके लिए ना हमें थोड़ी सी पता होना चाहिए कि एस रहते कितने हैं। जैसे इसमें ये जो लिखा है ना एस, इसे इक्का बोलते हैं, मतलब ए बना होता है ऐसे कार्ड पर। तो भाई ऐसे कई सारे कार्ड होते हैं, बावन पत्ते होते हैं, ए कितने पर बना है, इस पर सभी पर चर्चा करेंगे। हर एक पत्ता चार चार होता है, हर एक पत्ते कितने कितने होते हैं, चार चार होते हैं। लेकिन अभी तो केवल इतना समझ लो भाई कि जो ए वाला पत्ता है ना, ए वाला जो पत्ता है, एस जो लिखा है ना, इसका मतलब इक्का से होता है, मतलब ए बनता है। क्या बनता है भाई, ए। क्या है भाई, ठीक है। हर एक पत्ते कितने होते हैं, मैं मेरी बात सुनो भाई, थोड़ा सा आप समझ लो। एक होता है जैक, क्या होता है जैक, एक होता है क्यून। मैं पत्तों के नाम बता रहा हूँ, थोड़ा सा हमें पता होना चाहिए भाई। ये एक होता है भाई जैक होता है, एक हमारा क्यून होता है। और एक और बात सुनिए आप, जैसे हमारा क्या बोल रहा था मैं आपसे कि ए से लेकर चालू होते हैं ये हमारे, ए मतलब वन नहीं होता, ए होता है, फिर दो होता है, तीन होता है, three four five six seven eight होता है, नाइन होता है, टेन होता है। इतनी बात समझ में आई क्या मेरे भाई? इतनी बात समझ में आई आपको? इतनी बात अच्छे से समझ में आ गई है भाई? देखिए कितने पत्ते होते हैं, एक जैक होता है, एक क्यून होता है, और मैंने कौन सा कौन सा भूल गया हूँ मेरे भाई, किंग भूल गया था, सॉरी माफ़ कीजिएगा, किंग। इस तरीके से हमारे कितने पत्ते होते हैं ये भाई, थर्टीन होते हैं। कि देखिए ए से चालू हुआ तो वन मान लीजिए इसे, तो वन से लेकर टेन तक तो ये हैं और थ्री ये हैं, थर्टीन पत्ते हैं। ये कितने हैं, थर्टीन पत्ते हैं, थर्टीन कार्ड्स हैं। ये के वाले भी भाई फोर होंगे, जे वाले भी फोर होंगे, क्यू भी फोर होंगे। ये जितने भी पत्ते आपको दिख रहे हैं ना, ये चार चार पत्ते होते हैं। ये जे भी हमारे फोर होंगे, क्यू भी फोर होंगे, A two three four five, ये सभी कितने होंगे, फोर फोर। तो टोटल पत्ते कितने हो जाते हैं, फिफ्टी टू। टोटल पत्ते कितने हो जाते हैं, फिफ्टी टू। टोटल पत्ते कितने हो जाते हैं, फिफ्टी टू। हालांकि भाई इसमें और भी कुछ होता है कि अच्छा वो जो चार होते हैं इसमें एक तो डायमंड वाला होता है, ऐसा डायमंड का साइन बना होता है, एक हार्ट जैसा साइन बना होता है तो एक हार्ट वाले के होगा, एक हमारा क्लब होता है वो कुछ ऐसा दिखाई देता है हमें, क्लब होता है वो कुछ हमें ऐसा दिखाई देता है मेरे भाई। मेरा मतलब आप कुछ ये समझिए आप मैं, और एक हमारा स्पेड होता है, एक हमारा मेरे भाई क्या होता है, स्पेड होता है, वो कुछ ऐसा बना होता है। मैं आपको बस समझा, एक स्पेड ऐसा कुछ बना होता है, आप ये समझिए। के का एक पत्ता ऐसा होगा जिस पर डायमंड बना है, के का एक पत्ता ऐसा होगा जिस पर हार्ट बना है, के का एक पत्ता ऐसा होगा जिस पर क्लब का साइन बना होगा, के का एक पत्ता ऐसा होगा जिसमें स्पेड का साइन बना होगा। ठीक इसी तरीके से जे के भी हमारे चार चार पत्ते होंगे, क्यू के भी होंगे, ए के भी होंगे, टू के भी होंगे, थ्री के भी होंगे। तो आपको समझ में आ गए होंगे कि ये फोर टाइप के होते हैं और ये कितने पत्ते होते हैं, थर्टीन होते हैं। तो थर्टीन फोर जब फिफ्टी टू प्लेइंग कार्ड्स हो गए, फिफ्टी टू प्लेइंग कार्ड्स हो गए। ये जो ए लिखा था ना मैंने, ए वाला, इसी का पूरा नाम होता है एस। क्या होता है, एस। तो एस वाले कितने पत्ते थे सर, चार पत्ते थे। कितने पत्ते थे, चार पत्ते थे। तो हमसे यही तो बोल रहे हैं कि हमें बताना है कि एक हमें एन एस के एक इक्का एस, जिसे हम क्या बोलते हैं एस, हिंदी में इसे इक्का बोलते हैं, तो उसे जब हम वेल सफल्ड डेक में से खींचेंगे तो क्या होगी प्रोबेबिलिटी। तो हम क्या लिखेंगे पहली बात तो कि probability of probability of getting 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 an ace, ace बोलेंगे इस कार्ड को। तो भाई फॉर्मूला तो हमें पता है कि प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला होता है sir favourable upon total, favourable upon total, favourable upon total. Sir total पत्ते तो बावन थे इस बार, टोटल पत्ते तो कितने थे, बावन थे, टोटल पत्ते कितने थे, बावन थे। सर एस लिखा है, क्या लिखा है मेरे भाई, एस लिखा है। सर एस के पत्ते कितने थे, चार थे। एस के पत्ते कितने थे, चार थे। अभी बताया था कि ए से लेकर टेन तक और जे, जैक होगा, क्यून होगा और किंग होगा, जैक होगा, क्यून होगा और किंग होगा, वो सभी हमारे कितने होंगे, जैक, क्यून और किंग, और ए से लेकर टेन तक ये सारे तेरह पत्ते चार चार होते हैं, तो सर चार होंगे एस। हमसे प्रोबेबिलिटी पूछी थी, ये कट जाएगा भाई, फोर वन जा फोर, फोर वन जा फोर, वन इधर पहुंचेगा ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ये थ्री है, फोर थ्री जा ट्वेल्व, मतलब इसका आंसर हो जाएगा वन अपॉन थर्टीन, आंसर हो जाएगा वन अपॉन थर्टीन, आंसर क्या हो जाएगा मेरे भाई, वन अपॉन थर्टीन। वीडियो का स्क्रीनशॉट ले लीजिए भाई क्वेश्चन के आंसर का। आगे बढ़ जाएं क्या, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग एप्पल, भाई देखिए क्या लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है देख लीजिए कि find the probability of getting a red apple. भाई ये एक कोई सर्कल है, टोकरी समझ लीजिए आप, तो इसे क्या समझ लीजिएगा, टोकरी समझ लीजिए। क्या है मेरे भाई, ये टोकरी है, ये एक टोकरी है जिसमें जी लिख रहा है ना मेरे भाई, जी लिख रहा है, इसमें ग्रीन एप्पल है। ये जो जी लिख रहा है इसमें कौन सा है, ग्रीन एप्पल है। जी वाला कौन सा है, ग्रीन है। जी वाला कौन सा है, ग्रीन एप्पल है। जी वाला कौन सा है मेरे भाई, ग्रीन है। जो आर बन रखा है वो कौन सा है, रेड एप्पल है। आर बन रखा है वो कौन सा एप्पल है मेरे भाई, रेड एप्पल है। आर वाला कौन सा है, रेड है, और आर वाला कौन सा है, रेड है। बोल रहे हैं कि ये जो टोकरी है ना भाई, आप तो कुछ ऐसे समझो कि इसमें से रैंडम कोई भी एक एप्पल उठाना है। क्या उठाना है, एक एप्पल उठाना है। अब वो रेड होगा या ग्रीन होगा उसकी प्रोबेबिलिटी फाइंड करना है। तो हमें क्या करना है, probability of probability probability of getting getting हमें कैसे पता चला कि रेड का फाइंड करना है, सर लिखा है, लिखा है कि रेड एप्पल की प्रोबेबिलिटी फाइंड करना है। Probability of getting a red apple, probability of getting a red apple, probability of getting a red apple. तो सर फॉर्मूला तो होता है फेवरेबल अपॉन टोटल, फॉर्मूला तो होता है favourable upon total. Sir total apple कितने हैं, तो थ्री और थ्री सिक्स और one seven. Sir total apple तो सेवन है, टोटल एप्पल तो सेवन है, टोटल एप्पल तो सेवन है। हमें कौन सा चाहिए सर, रेड वाला चाहिए। कौन सा चाहिए, रेड वाला। रेड कितने दिखना है इसमें sir, one two three four, one two three four. तो ऊपर क्या जाएगा फोर, ऊपर क्या जाएगा फोर। कटता तो काट देते, यही आंसर है, कटता तो काट देते और हमारा यही आंसर है। I think आपको समझ में आ गया होगा, I think आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है भाई, कि अरे टोटल एप्पल कितने थे, सेवन, उनमें से रेड कितने थे, क्योंकि रेड चाहिए थे। ग्रीन का पूछते तो ग्रीन का बता देते, ग्रीन का पूछते तो ग्रीन बता देते। देखिए भाई क्या है, number one to ten are written on the ten separate slips, one number on one slip kept in a box and mixed well. One slip is choose chosen from the box without looking into it. What is the probability of. भाई देख लीजिए क्या है, देख लीजिए क्या है। उन्होंने क्या किया है भाई, बच्चे फ्री होते हैं आपकी तरह <laughs> मेरा मतलब क्या है, जब पढ़ाई नहीं करते हो तो आप फ्री रहते हो। तो उन्होंने क्या किया, एक पेपर लिया। क्या किया मेरे भाई, एक पेपर लिया। जैसे ये एक पेपर है, इस पेपर के उन्होंने कितनी स्लिप बना ली हैं भाई, दस स्लिप बना ली हैं। कितनी स्लिप बना ली हैं, दस छोटी छोटी स्लिप बना ली हैं। छोटी छोटी कितनी स्लिप बना ली हैं, दस स्लिप बना ली हैं। मैंने आपके सामने कितनी स्लिप बना दी भाई, चार हो गई हैं, ये पाँच हैं। टोटल स्लिप कितनी बनाई है इन्होंने, दस बनाई है। कितनी बनाई है, दस। बोल रहे हैं सभी पर हमने नंबरिंग कर दी, पहली पर वन, दूसरे पर two three four five six seven eight nine ten. हमने स्लिप पर सभी पर क्या कर दी है, नंबरिंग कर दी है। क्या कर दी है मेरे भाई, नंबरिंग कर दी है। अब आप कुछ यूँ समझिए कि दस स्लिप है हमारे सामने, उन सभी को हमने अच्छी तरीके से मोड़ कर, अच्छी तरीके से फोल्ड करके उन्हें एक किसी बॉक्स में रख दिया। क्या कर दिया है, एक बॉक्स में रख दिया है। कैप्टन ऑफ बॉक्स लिखा है। And mixed well, mixed well का मतलब अच्छी तरीके से उन्हें मिला लिया है, उन सभी स्लिप को क्या कर लिया है, मिला लिया है। ठीक है, बोल रहे हैं कि विदाउट लुकिंग इनटू it, कि उस बॉक्स में देखे बिना, उस बॉक्स में देखे बिना, what is the probability of. तो पहले तो ये बताना है कि क्या प्रोबेबिलिटी है कि सिक्स आ जाएगा, वो जो स्लिप है उनमें से सिक्स आ जाएगा, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है। तो लिखते हैं कि probability of probability of getting probability of getting six, कि सिक्स आने की क्या प्रोबेबिलिटी है, सिक्स आने की क्या प्रोबेबिलिटी है। तो सर फॉर्मूला होता है फेवरेबल अपॉन टोटल, फॉर्मूला होता है favourable upon total. Sir total तो दस स्लिप है, टोटल तो दस स्लिप है, बहुत आसान है भाई, टोटल को देखना है, टोटल स्लिप कितनी है, दस है। सर फेवरेबल, फेवरेबल मतलब हमें जो चाहिए, तो भाई सिक्स कितनी स्लिप पर लिख रहा है, सिक्स कितनी स्लिप पर लिख रहा है सर, सिक्स तो केवल एक स्लिप पर लिख रहा है। सिक्स कितनी स्लिप पर लिख रहा है, एक स्लिप पर लिख रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा वन अपॉन टेन। कटता तो काट देते, एक स्लिप पर लिख रहा है तो हमने वन लिख दिया, कितना लिख दिया, वन। भाई यहाँ पर सिक्स मत लिख देना क्योंकि सिक्स टाइम सिक्स थोड़ी ना दिख रहा है, दिख तो वन टाइम रहा है ना, भले सिक्स दिख रहा है लेकिन दिख तो वन टाइम रहा है, तो वन अपॉन टेन आंसर होगा, वन अपॉन टेन आंसर होगा। भाई नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए क्या है, नेक्स्ट देखिए क्या है, फोन को भी बाद में बात करेंगे भाई। देखिए क्या है, probability of probability of probability of getting probability of getting less than six, क्या बोला है, probability of getting less than six.
कि सिक्स से छोटे नंबर की प्रोबेबिलिटी बताओ भाई। फॉर्मूला तो सेम रहेगा, favourable upon total, formula तो सेम रहेगा ना, favourable upon total. Sir total तो दस स्लिप है, टोटल तो दस स्लिप है। फेवरेबल क्या है सर, लेस देन सिक्स, मतलब सिक्स से छोटे, सिक्स से छोटे। सर सिक्स से छोटे कितने हैं, पांच नंबर हैं, one two three four five, पांच नंबर है ना सिक्स से छोटे, तो ऊपर कितना जाएगा फाइव। भाई यहाँ पर क्या लिखा है वो कितनी जगह दिख रहा है हमारे टोटल आउटकम में, तो पांच जगह दिख रहा है, हमने फाइव लिख दिया भाई, ये कट जाएगा, फाइव वन जा फाइव और फाइव टू जा टेन, तो आंसर क्या जाएगा हमारा वन अपॉन टू। आंसर क्या जाएगा हमारा वन अपॉन टू। ये तो केवल आपको समझाने के लिए लिख दिया था, इसका हमारे क्वेश्चन के सॉल्यूशन से कुछ मतलब नहीं है, समझने के लिए ये ठीक था। आंसर क्या हो जाएगा वन अपॉन टू। आगे बढ़ जाएं भाई, आगे बढ़ जाएं भाई, क्वेश्चन तो सेम ही चल रहा है, दस स्लिप है। अब हमसे बोल रहे हैं ग्रेटर देन सिक्स, अब क्या पूछा है हमसे, greater than six, probability of probability of probability of getting probability of getting greater than six, क्या लिखा है मेरे भाई, greater than greater than six, कि सिक्स से बड़ा नंबर बताओ, ग्रेटर देन सिक्स। तो भाई फॉर्मूला तो सेम होगा, favourable upon total, favourable upon total. Sir total की जगह आएगा टेन, टोटल की जगह आएगा मेरे भाई टेन। सर सिक्स से बड़े, सर सिक्स से बड़ा तो सेवन होगा, एट होगा, नाइन होगा, टेन होगा। सर होगा तो इलेवन भी, लेकिन इलेवन हमारी स्लिप में नहीं है, स्लिप तो टेन तक ही है ना मेरे भाई, स्लेवन स्लिप तो टेन तक ही है। तो सिक्स से बड़े कितने दिख रहे हैं सर, चार दिख रहे हैं। सिक्स से बड़े कितने दिख रहे हैं, चार दिख रहे हैं, फोर दिख रहे हैं। तो टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन। आंसर क्या हो जाएगा टू अपॉन फाइव। आंसर क्या हो जाएगा मेरे भाई, टू अपॉन फाइव हो जाएगा। क्या हो जाएगा, फाइव। आ गई क्या बात समझ में जी, हमारा इसका आंसर होगा। अब देखिए भाई क्या है, वन डिजिट नंबर पूछा, probability of probability of getting probability of getting one digit number, getting one digit number, getting one digit number, कि वन डिजिट नंबर का फेवरेबल अपॉन टोटल, ये तो फॉर्मूला रहेगा ही मेरे भाई। टोटल तो सर टेन है, टोटल तो टेन है, टोटल क्या है टेन है। फेवरेबल सर वन डिजिट का नंबर होना चाहिए, वन डिजिट का नंबर होना चाहिए। कितने डिजिट का नंबर होना चाहिए, वन डिजिट का। कितने डिजिट का नंबर होना चाहिए, वन का। सर वन से लेकर टेन तक में, वन से लेकर टेन तक में सारे वन डिजिट के नंबर ही तो होते हैं भाई, डिजिट तो जानते हैं ना हम। देखिए ये नंबर भी है, डिजिट भी है, number digit number digit number digit, लेकिन ये जो टेन है ना मेरे भाई, ये नंबर टेन तो नंबर होता है, लेकिन डिजिट इसमें टू है। डिजिट कितने हैं, टू है, क्योंकि एक वन है एक जीरो है, वन है एक जीरो है, तो इसमें डिजिट कितने हैं, टू है। इसमें वन ही डिजिट है, केवल नाइन अकेला है, एट अकेला है, सेवन अकेला है, तो इसमें भाई वन डिजिट वाले कितने नंबर हैं, नाइन है। वन डिजिट वाले कितने नंबर हैं, नाइन है। टेन में तो दो डिजिट है ना, तो वन डिजिट वाले नंबर कितने हैं, नाइन है। तो ये कटता तो काट देते, इसका आंसर हो जाएगा नाइन अपॉन टेन। क्या हो जाएगा मेरे भाई, nine upon ten. One digit वाले नंबर बताना था, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे बढ़ते हैं भाई, आगे बढ़ते हैं If you have a spinning wheel with three green blue sec, इसका दिया है क्या भाई? मुझे लगता है कि इसका कुछ ना कुछ फिगर तो रहा होगा, लेकिन फिगर लिखा नहीं हमारे टाइपिंग मास्टर जी ने, कोई बात नहीं। If you have a spinning wheel with three green sector, हो सकता है ना भी दिया हो क्वेश्चन में, अपन बना लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है उससे। If you have a spinning wheel with three green sectors, one blue sector and one red sector, what is the probability of getting a green sector, what is the probability of getting non blue sector. आसान सा है भाई, इसमें हमें ना पहले मुझे लगता है शायद इसमें दिया ही नहीं होगा, दिया ही नहीं होगा, तो पहले क्या भाई एक सेक्टर बना लेते हैं, सॉरी स्पाइनिंग व्हील बना लेते हैं। जैसे स्पाइनिंग व्हील दिया था ना हमारे लिए, वहाँ पर ए था, बी था, सी था, डी था, ऐसे ही बोला if you have a spinning wheel, एक स्पाइनिंग व्हील है जिसमें एक एरो होता है। स्पाइनिंग व्हील का मतलब यही है, एक एरो है, इसमें कई सारे सेक्टर हैं, इसे घुमाएंगे तो वो कहाँ पर जाकर स्टॉप होगा वो देखते हैं। बोल रहे हैं विद थ्री ग्रीन सेक्टर, जिसमें ग्रीन सेक्टर कितने हैं, थ्री हैं, वन ब्लू है फोर, वन रेड है फाइव। टोटल सेक्टर कितने हैं मेरे भाई, फाइव सेक्टर हैं। कितने सेक्टर हैं मेरे भाई, फाइव सेक्टर हैं। एरो बाद में बनाते हैं। टोटल सेक्टर फाइव दिख रहे हैं, वन हो गया है, टू हो गया है, थ्री हो गया है, फिर से ही बनाते हैं। देखिए भाई ये वन सेक्टर हो गया, ये टू हो गया है, ये थ्री हो गया है और ये फोर फाइव सेक्टर हो गया। कितने हो गए हैं, फाइव सेक्टर हो गए। क्या हो गया है मेरे भाई, फाइव सेक्टर हो गया। क्या बोल रहे हैं वो कि three green sector, green sector हमारे कितने हैं, थ्री हैं। ग्रीन सेक्टर कितने हैं, थ्री हैं। ऐसा नहीं है कि हमें लाइन से ही थ्री ग्रीन सेक्टर रखना है, लाइन से ही थ्री ग्रीन सेक्टर रखना है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। कोई भी थ्री रखना है, कोई भी थ्री रखना है, हमने थ्री ग्रीन सेक्टर रख लिए। ठीक है भाई, थ्री ग्रीन सेक्टर रख लिए। किसी को कोई परेशानी है क्या? ये थ्री दिख नहीं रहे होंगे, कोई बात नहीं, मैं इनमें फिर से फिर से पेन से बना दूंगा कि ये ग्रीन सेक्टर है। क्या है मेरे भाई, थ्री ग्रीन सेक्टर है। ये तीन हमारे कैसे हैं मेरे भाई, ग्रीन सेक्टर है। कैसे हैं, ग्रीन सेक्टर है, तीन ग्रीन सेक्टर है। ठीक है भाई, एक हमारा ब्लू है और एक हमारा रेड है, एक हमारा ब्लू है और एक हमारा कैसा है मेरे भाई, रेड है। एक हमारा कैसा है, रेड है। एक हमारा ब्लू है और एक हमारा रेड है। ठीक है भाई, किसी को कोई दिक्कत हो तो बोलो, अरे बोलो बोलो। एक ब्लू है और एक हमारा कैसा है, रेड है। बचा हुआ हमारा कैसा मान लेते हैं भाई, ब्लू है। इसमें एग्जैक्ट ब्लू पर क्यों नहीं पहुंच रहे हैं, ठीक है पहुंच गए हैं भाई। एक हमारा कैसा है भाई, ब्लू है। एक हमारा कैसा है, ब्लू है।
ठीक है भाई। इसमें और क्या है, एक हमारे पास एरो है। स्पाइनिंग व्हील में एक क्या होगा, एक एरो होगा। क्या होगा, एक एरो होगा। और वो एरो हमारा कहीं पर भी है। इसे हमें क्या करना है भाई, घुमाना है। अब बोल रहे हैं कि हमारे पास क्या क्या आएगा, क्या क्या हमारे पास आएगा, देख लीजिए, देख लीजिए क्या है लिखा हुआ है। ये लाइट को क्या हो गया भाई, अरे क्या चाहती हो दीदी। देखिए भाई, if you have a spinning wheel, probability of, हमें भाई जो आंसर करना है ना उसको, उस पर ध्यान देते हैं। क्या है, probability of probability of probability of getting a green sector. क्या लिखा है, probability of getting a green sector, probability of getting getting green sector. क्या लिख देते हैं भाई, green sector, green sector. Sir formula तो वही होगा, फेवरेबल अपॉन टोटल, बिल्कुल होगा, favourable upon total outcome, favourable upon total outcome. भाई इसमें टोटल सेक्टर कितने हैं sir, one two three four five. Sir total sector तो फाइव है, टोटल सेक्टर तो फाइव है, ठीक है। फेवरेबल कितने हैं, तो हमें कितने चाहिए भाई, ग्रीन चाहिए। कितने चाहिए, ग्रीन। सर ग्रीन कितने हैं, वन टू थ्री, थ्री है। कटता तो काट देते, यही आंसर है, कटता तो काट देते, यही आंसर। ये तो एक बात का जवाब हुआ, और भी कुछ पूछा है, what is the probability of getting a non blue sector. एक क्या पूछा है, नॉन ब्लू सेक्टर भी पूछा है। ये तो एक का आंसर हो गया, इसी में दो बातें पूछी हैं, एक और का आंसर देना है, एक और का आंसर देना है मेरे भाई। तो क्या लिखेंगे आप, probability of probability of probability of getting probability of getting non blue sector. क्या बोल रहा हूँ मेरे भाई मैं, non blue sector, non blue sector, non blue sector. भाई ये जो थ्री अपॉन फाइव लिखा है ना, इस थ्री अपॉन फाइव को मैं थोड़ा यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है। Non blue sector, non blue sector. Sir formula तो वही होगा, फेवरेबल अपॉन टोटल, बिल्कुल ठीक है। टोटल तो सर फाइव होगा क्योंकि फाइव सेक्टर हैं, टोटल तो क्या होगा फाइव क्योंकि फाइव सेक्टर हैं। सर नॉन ब्लू सेक्टर बोला है, इधर क्या बोला है, नॉन ब्लू सेक्टर, मतलब ब्लू नहीं होना चाहिए, ब्लू नहीं होना चाहिए। ये ब्लू है क्या, नहीं है सर, ये चल जाएगा। ये ब्लू है क्या, नहीं है सर, चल जाएगा। ये ब्लू है क्या, नहीं है, चल जाएगा। ये ब्लू है क्या, नहीं है, चल जाएगा। केवल ब्लू को छोड़कर सारे चलेंगे, ब्लू को छोड़कर सारे चलेंगे सर, बिल्कुल चलेंगे। तो सर ब्लू को छोड़कर सारे कितने बचे हैं सर, फोर बचे। कितने बचे हैं, फोर बचे हैं। तो इस तरह से हमारा ये आंसर हो जाएगा। भाई मैं एक मिनट चेक कर लेता हूँ कहीं लाइट तो नहीं चली गई है, क्योंकि अगर लाइट चली गई होती तो फिर इस पर ज़्यादा लोड आ जाता है, इस वजह से फिर हम पढ़ा नहीं पाते, क्लास को ऑफ करनी पड़ती। खैर लाइट नहीं गई है, पता नहीं इसे क्या हो रहा है। फिलहाल में आपको ये समझ में आ गया होगा, इसका आंसर फोर अपॉन फाइव है। इसका आंसर क्या है मेरे भाई, फोर अपॉन फाइव है। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं, नेक्स्ट क्वेश्चन और है, लास्ट है कि find the probability of the events given in questions. Question second, कि ये जो सेकंड क्वेश्चन है ना भाई, ये जो सेकंड क्वेश्चन है उसमें जो हमने देखा था, सेकंड क्वेश्चन पर लेकर चलता हूँ मैं आपको। सेकंड क्वेश्चन में जो हमसे केवल पूछा हुआ था ना, हमसे केवल पूछा हुआ था कि इसके टोटल इवेंट बताओ, टोटल क्या बताओ, इवेंट बताओ। अब ये पूछा है कि इनके सभी के प्रोबेबिलिटी भी फाइंड करो। वहाँ पर हमने केवल क्या बताई थी भाई, वहाँ पर हमने केवल क्या बताया था, वहाँ पर हमने केवल क्या बताया था, इवेंट बताए थे कि इसमें टू आ सकता है, थ्री आ सकता है, फाइव आ सकता है। अब इन्हीं की प्रोबेबिलिटी भी फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है, प्रोबेबिलिटी। क्वेश्चन नंबर सिक्स में कही ये रखा है हमसे, क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमसे यही कह रखा है मेरे भाई, क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमसे यही कह रखा है भाई, एक फ़ोन आ रहा है सुनिए इधर। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमसे यही कह रखा है कि जो क्वेश्चन नंबर टू में देखिए इसमें लिख रहा है कि जो क्वेश्चन नंबर टू में जो भी इवेंट दे रखे हैं उनकी प्रोबेबिलिटी भी फाइंड करिए। क्या फाइंड करिए मेरे भाई, प्रोबेबिलिटी भी फाइंड करिए। तो आपका ये होमवर्क समझता हूँ मैं। प्रोबेबिलिटी हमने कई सारे क्वेश्चन किए, फेवरेबल अपॉन टोटल लगेगा, टोटल जितने इवेंट हों उन्हें नीचे रखना, फेवरेबल को ऊपर लिखना। मतलब क्वेश्चन नंबर टू में जितने क्वेश्चन है उन सभी की प्रोबेबिलिटी फाइंड करना, ये आपका होमवर्क है। इसी के साथ मैं लेता हूँ आपसे विदा, मिलते हैं अगली इसी तरह की एजुकेशन वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, have a nice day, take care, bye bye.